हमारे देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य यही है कि हमने सेक्स को टैबू बना दिया। हमने सेक्स को इतना छुपाया, इतना छुपाया कि लोगों को क्यूरियोसिटी होगी कि ये तो पता नहीं क्या है, कुछ भी तो नहीं है। अगर आप मेरे घर में आए, मैं आपके घर में आई हूँ जैसे, आप मुझे कहें कि निधि जी ये पूरा घर आपका है, आज के लिए आप यहाँ पे रहिए और बस ये ड्रॉर मत छेड़ना। मैं सोचूंगी साला इस ड्रॉर में पता नहीं क्या छुपा के गया। So sex is that drawer.
हाँ, एग्जैक्टली।
सबको एक्सप्लोर करना है कि इसमें पता नहीं क्या है। Sex is not a taboo, it's a natural thing. और इसलिए दो जेंडर बने हैं और इसलिए दोनों जेंडर्स के बीच में अट्रैक्शन है क्योंकि ऑपोजिट सेक्स है। और ऑपोजिट भी मैं ये इसलिए नहीं कहूँगी कि हम एक दूसरे के ना अगेंस्ट खड़े हो गए हैं। लड़के कहते हैं लड़कियाँ बुरी हैं, लड़कियाँ कहती हैं लड़के बुरे हैं। वी आर डिफरेंट जेंडर्स, ना हम अच्छे हैं ना तुम बुरे हो ना, ठीक है। तो सेक्स को सबसे पहले हमें नॉर्मलाइज करना होगा हमारी सोसाइटी में कि sex is not a bad thing, but हर किसी के साथ हर रोज़ सेक्स करना is a bad thing without emotion.
Without emotion.
क्योंकि सर मैंने ये बात एक पॉडकास्ट में अभी बोली थी और इस पर बहुत बवाल हुआ है कि सेक्स is like meditation, क्योंकि मुझे वहाँ पर जवाब मेरा पूरा पोस्ट नहीं हुआ। ऑर्गेज्म जो होता है सेक्स के बाद या जो लास्ट स्टेज होती है, ऑर्गेज्म का जो माइन्यूटेस्ट पार्ट होता है वहाँ पर इंसान ईगोलेस होता है और टाइमलेस होता है। उस वक्त इंसान को टाइम की और जो उसका ईगो मैं होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। सेम जो वो ऑर्गेज्म का पीक होता है वो पीक और जो मेडिटेशन का पीक होता है, they both are the same thing. जिसने सेक्स में इमोशंस के साथ उस पीक को क्रैक कर लिया, it means उसको ये समझ में आ गया कि ये एनर्जी जो है ये बहुत पाक है, बहुत पवित्र है, और वो उसके बाद सेक्स से कट जाता है, वो उसके बाद उस एनर्जी के पीछे पड़ जाता है और वो मेडिटेशन की तरफ जाता है। सो सेक्स एक तरीका है उस एनर्जी तक पहुंचने का, लेकिन उसको कंटिन्यू करने के लिए आपको मेडिटेशन तक जाना पड़ेगा।
अच्छा, वो जो एक पल आता है जब हम लोगों को कुछ भी ध्यान नहीं रहता है ना?
हाँ, ध्यान नहीं रहता। That is egolessness and timelessness.
हाँ, टाइम।
Sex एक एनर्जी है, इंसान को एनर्जी कहीं भी लगाएगा ना उसकी मेहनत लगेगी। Sex is the only thing जहाँ पे उसको प्लेजर मिलता है एनर्जी लगाने से।
हम्म।
क्यों मिलता है? क्योंकि उसका पीक जो है उसको ईगोलेस करता है। इंसान इतना ईगो से भरा हुआ है कि उसको एक उस पल में बहुत एंजॉयमेंट फील होता है जिस टाइम पे वो ईगोलेस है, और उस ईगोलेसनेस को ही मेडिटेशन का पीक कहते हैं। लेकिन लोग उसको क्रैक नहीं करते, वो सोचते हैं मुझे सेक्स से मज़ा आ रहा है, और वो हर रोज़ इस चीज़ को एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस पीक को नहीं पकड़ पाते जो वो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड का पीक होता है कि उसके बाद एकदम से ईगो आ जाती है, वो आपको फिगर आउट ही नहीं करने देती।
हम्म। हम्म।
जिसने वो एक fraction of second figure out कर लिया ना, उसके लिए सेक्स सिर्फ एक माध्यम बन जाएगा। एक होता है साधन, एक होता है साध्य।
हुँ।
हमने सेक्स को साध्य बना लिया है, सेक्स साधन है साध्य तक पहुंचने का।
हुँ। साधन।
सो ये बात बहुत डीप है और ये बहुत बहुत कम लोगों को समझ में आएगी। मुझे पता है मुझे अभी भी गालियाँ पड़ जाएंगी कि ये ऐसी बातें कर रही हैं।
नहीं, नहीं, नहीं।
लाखों लोग आई लव यू बोलते हैं सिर्फ सेक्स करने के लिए, और जो सेक्स की बात करता है आपको सेक्स का मीनिंग समझाने के लिए, वो परवर्ट है कि ये तो सेक्स की बात करता है।
हुँ। एग्ज़ैक्टली।
भाई साहब, ये मॉडर्नाइजेशन है आपका। आप हर रोज़ लाखों झूठे आई लव यू बोल रहे हैं सिर्फ सेक्स के लिए। तो जो सिखा रहा है उसको कह रहे हैं परवर्ट है, इसकी तो सोच ही गंदी है, ये तभी सेक्स की बात कर रहे, सेक्स की बात कर रहे।
और जो सिखा रहा है उसकी कोई वैल्यू नहीं है। फॉरवर्ड।
तो सेक्स को टैबू किसने बनाया? हमने बनाया ना, टैबू है ही नहीं। मैरिज करवा रहे हो तुम, तुमको पोता पोती चाहिए, बिना उसके हो जाएगा क्या? पूरी दुनिया, मेरा जन्म, आपका जन्म, इस दुनिया में हर कुत्ता, बिल्ली, जानवर, पौधा सब इसी वजह से हो रहा है, रिप्रोडक्शन की वजह से।
एग्ज़ैक्टली।
यही नहीं होगा तो फिर कैसे चलेगा? लेकिन उसकी जड़ तक नहीं पहुंच पा रहे। जो।